क्यों डरें कि ज़िंदगी में क्या होगा, हर वक्त क्यों सोचें कि बुरा होगा, बढ़ते रहें बस मंजिलों की ओर, हमें कुछ मिले या ना मिले तजुर्बा तो नया होगा। मैं Sachin sir आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल स्टडी अल्फा पे। जैसा कि आपको टाइटल में दिख रहा है, आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोनाउन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ध्यान रखिएगा, हर एक क्लास में आपको कुछ नया तजुर्बा जरूर मिलेगा, नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे, नए लॉजिक मिलेंगे और कई सारी जुगाड़ भी मिलेगी। ठीक है, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं रिलेटिव प्रोनाउन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है बच्चों, और हम जानते हैं रिलेटिव प्रोनाउन जिसमें हम बात करते हैं हु की, हुम की, विच की और डेट की, और कहीं ना कहीं हम एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल को फॉलो करते हैं। इसके अलावा बच्चों, आप मुझे Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। Unacademy पर आप सचिन जैन सर्च कीजिएगा, वहाँ मैं आपको मिल जाऊँगा। वहाँ हम सभी पार्ट्स ऑफ स्पीच को डिस्कस कर रहे हैं और अभी रिसेंटली हम वहाँ पे प्रोनाउन की क्लासेस ले रहे हैं। यहाँ पर हम बेसिक्स टू एडवांस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, और हम 11 प्लस क्लासेस प्रोनाउन की पढ़ा चुके हैं। एक दो क्लास नहीं पढ़ा रहे हैं, हर एक वर्ड को, हर एक सेंटेंस को, हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत ही डिटेल में वहाँ पे एक्सप्लेन किया है। आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस, जैसे कि आपको दिख रहा है, daily 10 minutes a day keep the fear away. आप डेली मुझे 10 मिनट्स दीजिएगा और आपके अंदर इंग्लिश का जो फियर है उसे मैं दूर भगा दूंगा। क्वेश्चन फर्स्ट देखिएगा, the beggar who we had suspended to be guilty turn out to be innocent. अब आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ए ऑप्शन है whom we had suspended, second है which we had suspended, third है to whom we had suspended, who we suspended या नो इंप्रूवमेंट्स। जल्दी से बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। प्लीज हरी अप गाइस, जल्दी से आंसर कीजिएगा। एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा। अगर आप बात करोगे हु का, तो हु का यूज किया, किया जाता है सब्जेक्ट के लिए और होम का यूज किया जाता है ऑब्जेक्ट के लिए। ओके, चलिए, और डेट का यूज हम करते हैं लिविंग नॉन लिविंग दोनों के लिए। ठीक है, अगर हम एनिमल वगैरह के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे हम डेट का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा एक बात और ध्यान रखिएगा, विच का यूज किया जाता है थिंग्स के लिए। तो वी हैड सस्पेंडेड, हमने सस्पेंड किया, क्या सस्पेंड किया, हमें जरूरत है ऑब्जेक्ट की, और ऑब्जेक्ट की जरूरत है, यहाँ पे हु लगाया, हु यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन की तरह यूज किया गया है। रिलेटिव प्रोनाउन वो प्रोनाउन होते हैं जो अपने से पहले लिखे नाउन या प्रोनाउन को बाद वाली वर्ब से कनेक्ट करते हैं। यदि बाद वाली वर्ब का सब्जेक्ट नहीं तो ये सब्जेक्ट बन जाते हैं, ऑब्जेक्ट नहीं तो ऑब्जेक्ट बन जाते हैं। हमें पता है टू बी ये इन्फिनेटिव है, ठीक है, तो एक चीज समझ में आनी चाहिए कि हमें सस्पेंड का ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट हु नहीं होता है, होम होता है। अब देखिए कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो सकता है, होम वी हैड सस्पेंडेड, तो कौन सा हमारा करेक्ट आंसर होगा? बिल्कुल सही सोचते हैं, फर्स्ट आंसर इज राइट होगा। तो सबसे पहले ऑप्शन को एलिमिनेट करना सीखें। हमारा लास्ट ऑप्शन नहीं हो सकता, यह ऑप्शन भी नहीं हो सकता, ठीक है, ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, होम होगा। विच इसलिए नहीं होगा क्योंकि विच हम यूज करेंगे जब नॉन लिविंग हो, जबकि हमारे सामने हमें दिख रहा है कि जो वेगर है वो क्या है, लिविंग होता है। वेगर मतलब होता है जो भीख मांगता है।
सेकंड सेंटेंस देखिएगा, आपके सामने जल्दी से आ रहा है, they resign to the will of God. आपको आंसर बताना है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए बी सी डी या ई। आप अपने आंसर वीडियो को पॉज करके थर्टी सेकंड ले सकते हैं और आंसर लगा सकते हैं। देखिए देखो कुछ वर्ड होते हैं, जैसे मैं आपको लिख देता हूँ, जैसे एंजॉय है, ठीक है, एंजॉय है, प्रेजेंट है, ओके, प्रेजेंट है, इंट्रोड्यूस है, क्या है आपका इंट्रोड्यूस है, ठीक है। इसी तरह आपका होता है ब्लेम है, ओके, एक्वाइट है, क्या है, क्या है, एक्वाइट है, ठीक है। इस तरह से डिवोट है, ठीक है, डिवोट है, तो एटसेट्रा। इस तरह से वर्ड होते हैं जिनके बाद अगर आपको क्या नहीं दिखे, ऑब्जेक्ट नहीं दिखे, तो आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज कर दीजिए, ठीक है। तो रिजाइन दे रखा है, रिजाइन में भी इनमें से एक वर्ड है, तो आपको क्या करना है, रिजाइन के साथ, रिजाइन एक हमारी ट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद ऑब्जेक्टिव केस आएगा या रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आएगा। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हमें देखा पता है, देखा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है, दैम होता है, देम सेल्फ होता है, दैम ऑब्जेक्ट होता है, और देम सेल्फ हमारा क्या होता है, <clears throat> रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज क्या है, कोई बताएगा तो मैं आपको बता देता हूँ। Reflexive pronoun it is use as an object. Reflexive pronoun का यूज हम ऑब्जेक्ट की तरह करते हैं। कब करते हैं, जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, क्या बोल रहा हूं, जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट वर्ब के कैसे होना चाहिए, सेम पर्सन होना चाहिए। तो दे का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होगा, देम सेल्फ होगा, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड होगा। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या दे रखा है, his efforts will bring him more success than you. अगर आप इस सेंटेंस को देखो, थर्ड सेंटेंस को देखो, हिज एफर्ट्स, ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी कंपैरिजन के बारे में बात की जाए, when we talk about comparison, comparison person का कंपैरिजन किससे होगा भाई साहब, पर्सन से होगा, ओके, और थिंग्स का कंपैरिजन किससे होगा भाई साहब, थिंग्स से होगा। बिल्कुल सही सोच रहे हैं, थिंग्स का कंपैरिजन से करोगे आप, थिंग्स से करोगे, पर्सन का थिंग्स के और थिंग्स का पर्सन से आप कंपैरिजन कभी नहीं करेंगे, ओके। ऐसा हो सकता कि इस पेन का कंपैरिजन, इस पेन का कंपैरिजन आप मेरे से नहीं कर सकते। ये पेन काली है तो आप बोलो मेरे <clears throat> इस पेन का कंपैरिजन आप मेरी टी शर्ट से नहीं कर सकते। मेरी टी शर्ट्स का कंपैरिजन मेरी टी शर्ट से होगा, इस पेन का कंपैरिजन पेन से होगा, ओके, और मेरा कंपैरिजन किसी टीचर से होगा। तो पर्सन का कंपैरिजन पर्सन से होगा, थिंग्स का कंपैरिजन थिंग्स से होगा, ठीक है। अगर आप सेंटेंस को पढ़ोगे तो सेंटेंस बोला his efforts will bring him more success than your. तो एक बात ध्यान रखिएगा, आपके योर मतलब तुम्हारे एफर्ट्स से होगा या तुमसे होगा, ऑब्वियसली एफर्ट्स से होगा। एफर्ट्स से होगा तो आप यहाँ क्या लिखा दोगे, यहाँ आप एफर्ट, तो एक सोचने वाली बात यह है, जैसे आप एफर्ट्स कर दोगे तो नाउन का क्या हो गया, रिपीटेशन हो गया, और नाउन का रिपीटेशन हमारे इंग्लिश में क्या होता है, गलत होता है, इसलिए हम प्रोनाउन का यूज करते हैं। तो हमें एक चीज पता है, your plus noun, your plus noun क्या हो जाता है, योर्स होता है। योर प्लस नाउन क्या होता है, योर्स होता है। इसे हम बोलते हैं पजेसिव केस का प्रोनाउन। क्या बोला जाता है इसे, पजेसिव केस का प्रोनाउन। जैसे माइन है, my plus noun, his, his plus noun, hers, her plus noun, इसे योर्स होगा। तो योर्स किस ऑप्शन दिख रहा है आपको, योर्स हमें दिखता है थर्ड ऑप्शन में, तो थर्ड ऑप्शन सही। A option, B option, D option गलत क्यों है, तो ध्यान रखना, ध्यान रखिएगा।
वो बात ये ध्यान रखना है कि कभी भी पजेसिव केस में, ध्यान रखिएगा बच्चों, कभी भी पजेसिव केस में आप एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ नहीं करेंगे। मैंने आपको नाउन में पढ़ाया है Unacademy पर, मैंने वहाँ बताया है आपको कि एक बार ध्यान रखिए, माई है, योर है, आपका अवर है, ओके, आपका हिज है, ठीक है, इस तरह के वर्ड इट्स है, तो इनके साथ आप क्या यूज करोगे, don't use, don't use apostrophe S, इनके साथ एपोस्ट्रोफी एस या एपोस्ट्रोफी का यूज नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलो, यही कारण था कि हमारा ए ऑप्शन, बी ऑप्शन और डी ऑप्शन गलत है। Next sentence, I ordered some books on English grammar but none has arrived yet. जल्दी से बताइएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इस येट के बारे में। आप अपने आंसर वीडियो को पॉज करके कर दीजिए, लगा सकते हैं। देखो येट, येट का मतलब होता है, अगर आप सोच रहे हैं येट का मतलब फिर भी होता है तो इस तरह को छोड़ दो। येट का मतलब होता है टिल नाउ, ओके। नाउ क्या शो करता है बच्चों, प्रेजेंट, ओके। नाउ क्या शो करता है, प्रेजेंट, और टिल शो करता है कंप्लीशन। टिल क्या शो करता है बच्चों, कंप्लीशन। कंप्लीशन का मतलब होता है किसी एक्शन का क्या होना, कंप्लीट होना। और एक्शन कंप्लीट हमारा किसमें होता है, परफेक्ट में होता है। और नाउ लगा है तो प्रेजेंट परफेक्ट होगा। तो नन हैज अराइव्ड, हैज लगा हुआ है परफेक्ट, इसमें कोई दिक्कत है नहीं। ध्यान रखिएगा, मैंने आपको इसके बारे में भी Unacademy पर बताया है, क्लास में बहुत कुछ बताया है वहाँ पर मैंने, आप वहाँ जाके मुझे देख सकते हैं क्लास को। मैंने आपको बताया है प्रोनाउन की क्लास में रिसेंटली मैंने वहाँ डिस्कस किया है, मैंने आपको बताया है कि ध्यान रखिए नीदर है, क्या है नीदर, जिसे आप नाइदर भी बोलते हो, ईदर है, ओके, ईच है, क्या है ईच है, एवरी है, ओके, और नन है। अगर इनके बाद, अगर इनके बाद सब्जेक्ट आए तो सब्जेक्ट हमारा कैसा होगा, सिंगुलर। सब्जेक्ट कैसा होगा, सिंगुलर, और इसके साथ वर्ब भी होगी, वो कैसी होगी बच्चों, सिंगुलर होगी, ठीक है। अगर ये समझ आया तो इधर देख लो सेंटेंस में क्या कह रहा है। नन के बाद नन अपने आप में क्या होगा, सिंगुलर होगा, सिंगुलर होगा तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर। तो हमारा इसमें कोई गलती नहीं, नो करेक्शन रिक्वायर्ड, तो डी आंसर हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। You say is it your problem but I say it is my as well. अब जल्दी से बताओ इस सेंटेंस सही है गलत है। यू से तुमने कहा इज इट योर प्रॉब्लम, क्या तुम्हारी समस्या है, बट, बट हमारा कंजंक्शन है, बट हमारा कंजंक्शन है। कमेंट करके बताओ बट कौन सा कंजंक्शन है। मैं आपको बता देता हूँ, एक होता है fan voice, fan and nor but yet और सो, तो इसका मतलब फैन बट हमारा कौन सा कंजंक्शन, बट हमारा बच्चों कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, बट हमारा कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन कौन से होते हैं जल्दी से देखो। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन हमारे होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं फैन वॉइस। क्या बोलते हैं, फैन वॉइस। हर एक चीज को हम डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। फैन वॉइस, एफ का मतलब फोर, ए का मतलब एंड, एन का मतलब नॉर, बी का बट, ओ का और, वाई का येट, एस का सो। आई से it is my, what is my, what is my, हमें जरूरत किसकी, ऑब्जेक्ट की, लेकिन आपने लगा दिया पॉजिटिव केस। मैंने कहा ये तुम्हारी समस्या मेरी समस्या नहीं है या मेरी नहीं है। ऑब्वियसली यहाँ पे बात किसकी की जा रही है, समस्या के बारे में बात की जा रही है, तो समस्या माइन नहीं होगा, माइन होगा। क्यों माइन होगा, क्योंकि आप माई प्रॉब्लम कर दोगे, वैसे तो होना यहाँ क्या चाहिए था, माई प्रॉब्लम होना चाहिए था, लेकिन गलत हो जाता। गलत क्यों हो जाता, आप सेंटेंस पढ़ोगे, you say it is your problem but I say it is my problem as well, ये तुम्हारी भी है मेरी भी है, ठीक।
लेकिन समस्या क्या है, यहाँ भी प्रॉब्लम आ गया, यहाँ भी प्रॉब्लम आ गया। नाउन के रिपीटेशन को गलत माना जाता है, इसलिए हम यहाँ क्या कर देंगे, माइन कर देंगे। तो यहाँ माई की जगह बच्चों क्या आ जाएगा, माइन आ जाएगा। सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप जो सोच रहे हैं बिल्कुल सही सोच रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, देयर इज अ फ्लाइट हो गया, यहाँ फाइट नहीं होगा, देयर इज अ फ्लाइट, यहाँ फ्लाइट कर लीजिए, थोड़ा करेक्शन कर लीजिए। There is a flight to Britain every Monday. जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, कमेंट कीजिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। एक बात ध्यान रखिएगा, मैंने इसके बारे में आपको बताया, मैंने बताया है जैसे एवरी है, ईच है, ठीक है, ईदर है, ओके, नीदर है या नन है, ठीक है। इनके बाद सिंगुलर नाउन आएगी, इसके आएगी सिंगुलर नाउन आएगी, सिंगुलर नाउन आएगी, सिंगुलर नाउन। तो इसका मतलब ये तो गलत हो गया, मंडेज कर दिया है, तो इसका मतलब आपका डी लास्ट ऑप्शन गलत है, ठीक है। अब देखो अदर मंडेज भी नहीं होगा, ठीक है, ईच एंड एवरी मंडे भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसका रीजन मैं बता देता हूँ। इसका रीजन ये है कि जो ईच होता है, मैं यहाँ पे एक अलग से एक पेज ले लेता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, देख लीजिएगा बेटा। एक बात ध्यान रखिएगा, <clears throat> आई, आपने एक सेंटेंस सुना होगा, आई गो टू टेम्पल, या फिर होगा डेली, या फिर होगा एवरी डे, या क्या होगा एवरी डे। कभी आपको ईच डे नहीं मिलेगा, कभी आपको क्या नहीं मिलेगा, ईच डे नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा पता है? इसलिए नहीं मिलेगा बच्चों, इसका रीजन है। इसका रीजन सिर्फ इतना सा है कि जो हमारा एवरी होता है, जो बच्चों एवरी होता है, ये हमारा इनडेफिनेट होता है। इनडेफिनेट मतलब जिसमें हम कंफर्म नहीं होते कोई काम कब तक चलेगा। डेली होता है लेकिन कब तक चलेगा हमें नहीं पता। जबकि जो ईच होता है ये हमारा क्या होता है, डेफिनेट होता है, दिस इज डेफिनेट, ठीक है। अगर आप सेंटेंस को देखो तो सेंटेंस कह रहा है there is a flight to Britain every Monday. क्या आपको पता है कितने मंडे की चलेगी? नहीं पता, इनडेफिनेट है। इनडेफिनेट है तो हमारा आंसर कौन सा होना चाहिए, आंसर हमारा फर्स्ट होना चाहिए। ये हमारा डेफिनेट है इसलिए ये गलत हो गया, ईच एंड एवरी भी गलत हो गया इसी वजह से, क्योंकि ईच लगा हुआ है वहाँ। क्वेश्चन देखिए next, the ant who is nearby walked forward and bit the hunter sharply in the ankle. इसका आंसर मुझे आप कमेंट करके बताएंगे कि इसमें क्या गलती है, हम आपके आंसर का वेट करेंगे। चलिए बच्चों एक बात ध्यान रखिए, मैं फिर से आपको कह रहा हूँ, आपको मुझे क्या करना है, SACHIN2021 क्लास को अनलॉक करने के लिए आप इस कोड का यूज करेंगे, मुझे Unacademy फॉलो करेंगे, इसकी लिंक मैं क्लास के डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें और देखते रहें Sachin sir शो। ओके बच्चों, थैंक यू।